Hello everyone, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 22 सितंबर 2024 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 22 सितंबर 2024 के डेली Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। और आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। तो कल की वीडियो में हमने जाना था नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी एनसीबी के नए महानिदेशक कौन बने हैं, तो सही आंसर था इसका अनुराग गर्ग। विश्व रोगी सुरक्षा दिवस 2024 का मनाया गया है, तो ये मनाया गया है 17 सितंबर को। किस राज्य में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और त्रिपुरा के मुख्यमंत्री डॉक्टर मानिक शाह ने संयुक्त रूप से नवनिर्मित सिद्धेश्वरी मंदिर का उद्घाटन किया है? त्रिपुरा। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में वैश्विक खाद्य नियामक शिखर सम्मेलन का दूसरा संस्करण आयोजित किया जाएगा? नई दिल्ली में। बंदरगाह, जहाजरानी और जलमार्ग मंत्रालय के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? मनु भाकर को। कौन सा देश 23वें राष्ट्रमंडल खेल 2026 की मेजबानी करेगा? ग्लासगो। अमेजन इंडिया का नया कंट्री मैनेजर किसे नियुक्त किया गया है? समीर कुमार को। 18 सितंबर 2024 को नाडा भारतीय समावेश सम्मेलन का दूसरा संस्करण कहाँ आयोजित किया गया है? नई दिल्ली में। नई दिल्ली के भारत मंडपम में आयोजित 8वें भारत जल सप्ताह का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा। एलसीए तेजस उड़ने उड़ाने वाली पहली महिला फाइटर पायलट कौन बनी है? मोहना सिंह। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने तूतीकोरिन अंतर्राष्ट्रीय कंटेनर टर्मिनल का उद्घाटन कहां पर किया है? तमिलनाडु में। सितंबर 2024 में किस राज्य के सुदूर वन क्षेत्र में पहला कंटेनर स्कूल खुला है? तेलंगाना। और अब हम आते हैं आज के अपने प्रश्नों की ओर। और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने किस देश को आधिकारिक तौर पर कुष्ठ रोग मुक्त होने वाला दुनिया का पहला देश घोषित किया है? तो सही आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी जॉर्डन।
विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने जॉर्डन को कुष्ठ रोग मुक्त होने वाला दुनिया का पहला देश घोषित किया है। जॉर्डन में दो दशकों से ज़्यादा समय से कुष्ठ रोग का कोई मामला दर्ज नहीं हुआ है। कुष्ठ रोग के अगर हम बारे में बात करें तो माइकोबैक्टीरियम लेप्रे नामक बैक्टीरिया के कारण होने वाला संक्रमण है। जॉर्डन जो वो एशिया महाद्वीप में स्थित है, राजधानी है इसकी अम्मान, मुद्रा है वहाँ की दिनार और प्रधानमंत्री हैं जाफर हसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौदहवीं हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियंस ट्रॉफी 2024 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी पंजाब ने। पंजाब ने शूट आउट में उत्तर प्रदेश को हराकर चौदहवीं हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप का खिताब जीता है। इस चैंपियनशिप का फाइनल मैच जालंधर पंजाब के ओलंपियन सुरजीत हॉकी स्टेडियम में खेला गया था। हरियाणा ने प्रतियोगिता में तीसरा स्थान हासिल किया है। अब हम बात करें हॉकी इंडिया की तो इसकी स्थापना 2009 में हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है और अध्यक्ष हैं दिलीप तिर्की। किस राज्य ने चौथे वैश्विक अक्षय ऊर्जा निवेशक सम्मेलन और एक्सपो में सबसे अधिक पुरस्कार प्राप्त किए हैं? सही आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए गुजरात राज्य ने। चतुर्थ विश्व अक्षय ऊर्जा उपभोक्ता सम्मेलन और एक्सपो के दौरान गुजरात ने सबसे अधिक पुरस्कार जीते हैं। गुजरात को समग्र अक्षय ऊर्जा क्षमता और पवन ऊर्जा क्षमता के क्षेत्र में शीर्ष स्थान दिया गया है। वर्ष 2024 सम्मेलन का आयोजन स्थल है गांधीनगर गुजरात और यह सम्मेलन पहली बार 2015 में नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस 2024 कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है ऑप्शन ए 21 सितंबर को। अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस हर साल 21 सितंबर को मनाया जाता है। इस दिन का मुख्य उद्देश्य लोगों को एक शांतिपूर्ण और हिंसा मुक्त समाज की ओर प्रेरित करना होता है और वर्ष 2024 की इसकी थीम रही है शांति की संस्कृति का विकास और यह दिवस पहली बार वर्ष उन्नीस सौ बयासी में मनाया गया था। भारत ने किस देश की 1643 किलोमीटर लंबी सीमा पर इकतीस हजार करोड़ रुपए की लागत से बाड़ लगाने को मंजूरी दी है? सही आंसर इस क्वेश्चन का option A Myanmar. Bharat Myanmar की 1643 किलोमीटर लंबी सीमा पर इकतीस हजार करोड़ रुपए की लागत से बाड़ लगाई जाएगी। यह सीमा हथियारों, गोला बारूद और मादक पदार्थों की तस्करी के लिए कुख्यात है और म्यांमार की 1643 किलोमीटर लंबी सीमा भारत के अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम राज्य से होकर गुजरती है।
बात करें अब हम म्यांमार की, तो म्यांमार जो है वो एशिया महाद्वीप में स्थित है। राजधानी है वहाँ की नेपिडो, मुद्रा है म्यांमार क्यात और प्रधानमंत्री हैं मिन आंग हांग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व सफाई दिवस 2024 कब मनाया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, 20 सितंबर को। तो 20 सितंबर को जो है वो विश्व सफाई दिवस 2024 मनाया गया है। विश्व सफाई दिवस 20 सितंबर को मनाया गया है और इसका उद्देश्य सतत विकास में सफाई प्रयासों के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। और वर्ष 2024 की इसकी थीम है वो है आर्कटिक शहर और समुद्री कूड़ा। वर्ष 2024 में पहली बार संयुक्त राष्ट्र कैलेंडर पर विश्व सफाई दिवस मनाया गया है। सितंबर 2024 में एन एस जी वन का दर्जा हासिल करने वाला विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन कहाँ स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन सी, आंध्र प्रदेश में। रेल मंत्रालय द्वारा विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को प्रतिष्ठित एन एस जी वन का दर्जा दिया गया है। यह भारत के आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा शहर में स्थित है। यह उपलब्धि विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन द्वारा 500 करोड़ रुपए के वार्षिक राजस्व को पार करने के परिणाम स्वरूप मिली है और एन एस जी वन का दर्जा उन स्टेशनों को दिया जाता है जहां सालाना रेवेन्यू 500 करोड़ रुपए से अधिक है या जहां सालाना यात्रियों की संख्या 20 लाख से अधिक है। M S C I all country world investable market index 2024 में भारत ने कौन सा स्थान हासिल किया है? सही आंसर है ऑप्शन बी, छठा स्थान। Bharat M S C I all country world investable market index में छठा सबसे बड़ा बाजार बन गया है। अगस्त 2024 तक स्टॉक में भारत का भार 2.35% है, जो चीन के 2.24% से अधिक है। ई ए सी पी एम की एक रिपोर्ट के अनुसार सकल घरेलू उत्पाद में योगदान करने वाला शीर्ष राज्य कौन सा है? सही आंसर है ऑप्शन बी, महाराष्ट्र। प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद ने भारतीय राज्यों का सापेक्ष आर्थिक प्रदर्शन 1960 से 61 से 2023-24 शीर्षक रिपोर्ट जारी की है, जिसके अनुसार महाराष्ट्र भारत का टॉप सकल घरेलू उत्पाद कंट्रीब्यूटर है। बात करें अब भारत के तीन सबसे अमीर राज्यों की, तो पहले स्थान पर है दिल्ली, दूसरे स्थान पर है तेलंगाना और तीसरे स्थान पर है कर्नाटक। और प्रति व्यक्ति आय के हिसाब से सबसे गरीब राज्यों की अगर हम बात करें तो इसमें पहले स्थान पर बिहार आता है, दूसरे स्थान पर झारखंड और तीसरे स्थान पर है यूपी।
स्वच्छता ही सेवा 2024 अभियान 2024 कब से कब तक आयोजित किया गया है? तो ये किया गया है ऑप्शन बी 17 सितंबर से 2 अक्टूबर तक किया जाएगा। स्वच्छता ही सेवा 2024 अभियान 17 सितंबर से 2 अक्टूबर 2024 तक आयोजित किया जा रहा है और इसकी जो थीम है वो है स्वभाव स्वच्छता, संस्कार स्वच्छता। अभियान का उद्देश्य जागरूकता बढ़ाना और स्वच्छता गतिविधियों में जन भागीदारी बढ़ाना है। सितंबर 2024 में किस देश ने सूखे से प्रभावित समुदायों की सहायता के लिए 200 हाथियों को मारने की अनुमति दी है? सही आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी जिम्बाब्वे। जिम्बाब्वे ने सूखे से प्रभावित जरूरतमंद समुदायों के समुदायों में मांस वितरित करने के लिए 200 हाथियों को मारने की अनुमति देने की घोषणा की है। अल नीनो के कारण पड़े सूखे ने दक्षिणी अफ्रीका में फसलों को नष्ट कर दिया, जिससे अड़सठ मिलियन लोग प्रभावित हुए हैं। जिम्बाब्वे की राजधानी हरारे है, मुद्रा है जिम्बाब्वे डॉलर और राष्ट्रपति है वहाँ के एमरसन मनंगाग्वा। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने कहाँ पर सफाई मित्र सम्मेलन में भाग लिया है? तो सही आंसर है ऑप्शन बी मध्य प्रदेश के उज्जैन में। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने मध्य प्रदेश के उज्जैन में सफाई मित्र सम्मेलन को संबोधित किया है। सफाई मित्र सम्मेलन भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए स्वच्छता ही सेवा 2024 अभियान के हिस्से के रूप में आयोजित किया गया था और इस दौरान उन्होंने इंदौर उज्जैन छह लेन सड़क परियोजना का शिलान्यास भी किया है। अब हम बात करें स्टैटिक जीके की, तो सौर कुकर में उपयोग होने वाला दर्पण कौन सा है? अवतल दर्पण। विबग्योर से आने वाले प्रकाश में से न्यूनतम ऊर्जा, न्यूनतम आवृत्ति और सबसे लंबी तरंग दैर्ध्य वाला रंग कौन सा है? लाल। विबग्योर ने विबग्योर से आने वाले प्रकाश में से अधिकतम ऊर्जा, अधिकतम आवृत्ति और सबसे छोटी तरंग दैर्ध्य वाला रंग कौन सा है? बैंगनी। श्वेत प्रकाश का उसके घटक रंगों में विभाजित होना क्या कहलाता है? विक्षेपण। दूरबीन में उपयोग होने वाला दर्पण कौन सा है? अवतल दर्पण। रात्र में तारे का अपनी वास्तविक स्थिति से ऊपर दिखाई देने का कारण क्या है? वायुमंडलीय अपवर्तन। आकाश के नीले रंग होने का कारण क्या है? प्रकाश का प्रकीर्णन। प्रकाश के साथ घटक रंगों में विक्षेपण की घटना की खोज किसके द्वारा की गई थी? आइजैक न्यूटन के द्वारा। निकट दृष्टि दोष या मायोपिया के उपचार के लिए प्रयुक्त लेंस कौन सा होता है? अवतल लेंस। हाइपरमेट्रोपिया या दूरदर्शिता के उपचार के लिए उपयोग किए जाने वाला लेंस कौन सा है? उत्तल लेंस।
कल की वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, बंदरगाह, जहाज रानी और जलमार्ग मंत्रालय के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सही आंसर था इसका ऑप्शन बी, मनु भाकर। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी W H O, World Health Organization ने किस देश को आधिकारिक तौर पर कुष्ठ रोग मुक्त होने वाला दुनिया का पहला देश घोषित किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना, और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।